हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी द्वारा टिकट न देने से नाराज सावित्री जिंदल ने पार्टी से बगावत कर दी है। उन्होंने हिसार विधानसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर बीजेपी को संशय में डाल दिया है। हिसार से बीजेपी ने मंत्री कमल गुप्ता को टिकट दिया है। सावित्री जिंदल प्रसिद्ध उद्योगपति और ओपी जिंदल समूह के संस्थापक ओपी जिंदल की पत्नी है। वे भाजपा सांसद नवीन जिंदल की मां हैं। जिंदल परिवार की मुखिया एवं जिंदल समूह की चेयरपर्सन सावित्री जिंदल देश की सबसे अमीर महिला हैं। फॉर्च्यून इंडिया की भारतीय अमीरों की लिस्ट में वे चौथे पायदान पर हैं। चौहत्तर वर्षीय सावित्री देवी जिंदल लगभग दो दशमलव सात सात लाख करोड़ रुपए की मालकिन है। सावित्री जिंदल अपनी सादगी के लिए जानी जाती हैं। 2005 में पति की मौत के बाद सावित्री जिंदल ने हिसार से उपचुनाव लड़ा और जीतकर राजनीति में एंट्री कर ली। लगातार दो चुनाव जीतकर वे हरियाणा कैबिनेट में मंत्री बनी। उनके बेटे नवीन जिंदल हरियाणा के कुरुक्षेत्र लोकसभा क्षेत्र से पहले कांग्रेस की टिकट पर सांसद बने और साल 2024 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की टिकट पर चुनाव जीते। सावित्री जिंदल इस बार हिसार विधानसभा से भाजपा की टिकट की प्रमुख दावेदार थी, लेकिन पार्टी ने जिंदल की जगह कमल गुप्ता पर भरोसा जताया है। जिंदल ग्रुप के फाउंडर ओम प्रकाश जिंदल की एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत के बाद सावित्री जिंदल ने समूह की कमान संभाली। पर दिक्कत यह थी कि उनके पास बिजनेस का कोई अनुभव नहीं था, जहां हर किसी को लग रहा था कि अनुभव की कमी के चलते सालों का बना बनाया बिजनेस बिखर जाएगा, परिवार के मुखिया की कमी के चलते परिवार बिखर जाएगा। सावित्री ने उन अनुमानों को गलत साबित कर दिया। सावित्री ने अपने हौसलों के दम पर दो साल में ही कारोबार को दोगुना कर दिया। सावित्री ने बाद में अपने बिजनेस को चार टुकड़ों में बांटा और उसकी जिम्मेदारी अपने चार बेटों पृथ्वीराज जिंदल, सज्जन, रतन और नवीन जिंदल को सौंप दी। अपने पास जिंदल समूह के चेयरपर्सन की कुर्सी रखी। सावित्री जिंदल ने एशियावान मैगजीन को दिए इंटरव्यू में कहा था, मैं आम भारतीय महिला की तरह घर में रहकर परिवार संभाल रही थी। अचानक पति की मौत के बाद मुझे बिजनेस संभालना पड़ा। पिता का साया अचानक सिर से उठ जाए तो माँ को पिता की भूमिका निभानी पड़ती है। मुझे भी यह रोल अदा करना पड़ा। सावित्री जिंदल का जन्म असम के तिनसुकिया जिले में 1950 में हुआ। उनकी 15 साल की उम्र में ओपी जिंदल से शादी हो गई। ओपी जिंदल की यह दूसरी शादी थी। जिंदल को पहले पत्नी विद्या देवी से छह बच्चे थे। नवीन जिंदल सावित्री जिंदल के बेटे हैं और नवीन की तीन और बहन भी हैं। ओपी जिंदल और सावित्री जिंदल की उम्र में 20 साल का अंतर था। फॉर्च्यून इंडिया के अनुसार जहां सावित्री जिंदल की नेटवर्थ दो दशमलव सात सात लाख करोड़ है, वहीं फोर्ब्स के अनुसार सावित्री जिंदल एंड फैमिली की नेटवर्थ अड़तीस दशमलव चार बिलियन डॉलर है। ब्लूमबर्ग बिलियनर इंडेक्स के मुताबिक जिंदल ग्रुप के अध्यक्ष सावित्री जिंदल की कुल संपत्ति में पिछले दो साल में भारी इजाफा हुआ है।